और युक्रेन युद्ध के 468 दिन बाद बड़ा परदा फाश हुआ है बक्मूत की जंग भले ही जीट चुका हो लेकिन बिटेन के रक्षा मंत्राले के मताबिक क्या बात निकल कर सामने आ रही है वो समझे यह कहा गया है कि यहां करीब 9 महीने चले युद्ध में रूस को बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ी है और दावे के मताबिक बक्मूत में हर कदम पर रूस को अपने दो सैनिकों की जान गवानी पड़ी है युक्रेन के चप्पे चप्पे पर रूस की मिसाईले बरस रही है व्लादिन में पोतिन के रक्षा मंत्राले के मताबिक रूस की सेना ने चौधर्पा हमले में एक साथ युक्रेन के कई मिलिटरी ठिकानों को बरबाद कर दिया है पीते 24 घंटे में रूस ने युक्रेन के किन किन हख्यारों को मार गिराया है उससे पहले आप युक्रेन युद में अब तक का सबसे बड़ा बरदाफास जान लीची बक्मूत की जंग पर बहुत बड़ी रिपोर्ट सामने आई है इसके मताबिक रूस को युक्रेन के इस इलाके पर कपजे की बड़ी कीमत चुखाने पड़ी है दावे के मताबिक बक्मूत में हर 48 सेंटीमीटर पर कपजे के एवज में रूस को एक सैनिक की जान गमानी पड़ी है ये रिपोर्ट कहां से आई तफसील से आपको दिखाएंगे अभी जंग की जमीन से आई सबसे नई तज़्वीर देखिए जहां रूस ने युक्रेन के पास गिनती के बचे लड़ाकों विमानों में से एक सू ट्वेंटी सेवन को मार गिराया है एक MI-8 हेलिकॉस्टर को ठीर कर दिया है तो तमाम UAV यानि ड्रोन को भी जमिन्दोज करने का दावा किया है पुतिन की सेना ने अमेरिका से मिले युक्रेन के कई गिमार्स और प्रेटर्ट से मिले स्टॉम शैडो क्रूज मिसाईलों को भी एंटरसेप्ट किया है जबकि युक्रेन की सेना का दावा है कि उसमें दुश्मन के हर हमले को नाकाम कर दिया है वॉलिदी मीर्स जैलंस्की के रक्षा मंत्राले के मताबिक उसकी सेना, डॉनेस और लोहांस्क में दुश्मन सेना का डट कर मुखाबला कर रही है दावे के मताविक यूक्रेन की सेना ने 24 घंटे में रूस के कई मिलिटरी साजों सामान को बरबाद कर दिया है दावा तो यहां तक है कि यूक्रेन के सैनिकों ने रूस की एक कमांड पोस्ट पर हमला किया इसमें पुतिन के एक एर डिखन सेस्टम और हत्यार गोदाम को तबाह कर दिया गया इतना ही नहीं, हमले के लिए तैयार कई जून को भी नाकाम कर दिया गया रूस के बेलगरत के गवर्नन के मताविक यूक्रेन ने एक बार फिर उनके इलाके पर अटाक किया रहाईशी बस्तियों को निशाना बनाया, दावे के मताविक यूक्रेन की सेना ने बेलगरत एलाके में करीब सौ हमलों को अंजाम दिया है वार पलट वार के इन दावों के बीच, कियू में भूस का कोहराम जारी है दहशत का आलम ये है कि कियू के लोग एर रेट सारन की कान पूरी और आवाद से पूरी रात जाक कर काट रहे है कियू पर रूस के अंधा धुन्ध हमले जारी है जानकारों के मताबिक यू का अंजाम भी वही हो सकता है जो पूर्वी योपेन के बख्मूत का हुआ है ड्रोन कैमरे में कैर बख्मूत का ये मंसर युद्ध की द्रास्दी का सबसे डरावना सबूत है ये शहर कभी गुलजार था लेकिन आज खंडर बन चुका है कभी लोगों से भरे रहने वाले घर अब मुर्दा घर बन चुके है रोस बख्मूत पर कबसे का ऐलान कर चुका है पुतिन की ब्राइज़ेच आर्मी वैटनर प्रूप के मालिक ये वेकेने पिरोगस है यहां से उक्रेम के एक एक सानी को खडर लेकी मुनाभी का चुके पुतिन पुंची बाख्मूत ने अदनाओ उक्राइंस्काव वाएंनग पा तोई प्रिचिने शो में पिरेस्टाले ब्राइप प्लेंग त्रूप उक्राइंसकी वाएंनग अग्रोमने कलिचिस्टव बाख्मूत प्लनेस्टव पाख्मूत यह यूरिदिचिस्किम ग्रणीचम दो पस्लेग संटिमेट्र वाजिसांच लुकाविट लिब ओन पाख्मूत को फटा करने में रूस को नौ महीने का लंबा वक्त लगा इस दौरान दोनों देशों की सेनाओं को बड़ा नुकसान हुआ अब बिटन के रक्षा मंत्राले ने बख्मूत में रूस के नुकसान पर रिपोर्ट जारी किये इसके मताबिक बख्मूत में हर 19 इंच यानी 48 सेंटीमेटर जमीन पर कबजे के लिए रूस के एक सैनिक को जान देनी पड़ी यॉरप के देशों के मताबिक बख्मूत में रूस के 20 हजार सैनिकों की मौत होई इन में से आधे वैगनर ग्रुप के लड़ाके थे बख्मूत की जंग में रूस के 60 हजार सैनिक भायल हुए जबकि अमेरिका के मताबिक यांकडा एक लाख का हो सकता है बख्मूत का क्षेत्रपल करीब 42 वर किलोमीटर है यहां की आबादी करीब 73 हजार हुआ करती थी लेकिन अब इस बरबाद इलाके पर रूस का कबजा कायम हो चुका है लेकिन यहां की इंच इंच जमीन पर कबजे के लिए रूस को बहुत बड़ी कीमत चुपाने पड़ी है बक्मूत की लड़ाई में कई उतार चड़ावाए यूकरेन की सेना कई बार रूस पर हावी होती दिखी बक्मूत की लड़ाई में वैगनर ग्रूप के मुखिया क्रेमलिन के खलाफ बागी होते हुए दिखे लेकिन अंतुमें पुतिन ने यूक्रेन की सेना को बखमूत से खदेर कर ही दम लिया है लेकिन अब दावा है कि इस युद्ध के लिए पुतिन को भारी कीमत चुकानी पड़ी यूक्रेन के मददगार देशों ने रूस के नुकसान पर रिपोर्ट दुजारी कर दी लेकिन जेलन्स्की को क्या और खितना नुकसान ओवा इसे लेकर चुक्पी सावी यूद कीमीती के लिजी या फिर साइकलोजिकल वा Може, в них бар'єри дитячі заклади і діти Ні, цього бар'єру в них теж нема Вони вбивають спокійно дітей, не задумуючись Дивіться, наша позиція дуже проста Ми не воюємо на території інших держав І в нас немає ніяких претензій територіальних і амбіцій Щодо інших держав У нас є міжнародне визнання кордони нашої держави Частина з наших територій тимчасово окупована Наша задача їх повернути І от на цій території ми застосовуємо безумовну зброю Щоб їх Йоукраїнкі серкар то Бахмутбе Аббі мовжуд гонегедаве карраї Йоукраїн чахе, чо бі дава каре Бахмуткі заміні хакікатор Русске Бахшме Векбнер групп яхазе Рус лодчукае Бахбут паркабзе табад Векбнер чіф не Іс алакіко Русскі сіна ке хавалі картия Ми виводім підрозділення із Бахмута Сьогодні Сьичас 5 утра 25 мая До 1 июня Основная чась перебазіруються В талавые лагеря Передаём позиции военны Военным байкомплект Позиции Включая сухой пайог Бахмут کی ладайи Ме каји утар чадхау Декхнико миле Русс па каји баар Йоукраїн Хави хута декха Векбнер групп ка мухья Кремлин ке халаф Багги хута декха Лекин Русс па каји баар Америка Ор Бриттен Ко сабак Сикханэ ка Айланд Крчук Бриттеш Акбар Делли Мейл Ней Русс Пар Джасуси Ка бада Аароп Лага Аароп Ке мутаабир Валди Мейр Нам Ка Русси Джасус Свейден Мейн Долфин Ор Сиил Ко Джасуси Ки Тренинг Де рہа Даве Ке мутаабик Свейден Мейн Назар Белу Га Век Саб Саб Себ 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 Даве Даве Себ Сем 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 पेंटागन डॉल्फिन की तरह देखने वाली पंडुपी बनाना चाहता है। लेकिन दावा किया जाता है कि अमेरिका की असली मंशा समुत्री जीवों से जासूसी कराना ही था। फिलहाल कहा जा रहा है कि चार साल पहले नॉर्वे में देखा बेलूगा वेल ही स्वीडन पहुचा है। नॉर्वे नैटो का सदस से है। स्वीडन भी नैटो का सदस से बन सकता है। ऐसे में इस दावे में दम है कि रूस ने सुईडन की जासूसी के लिए इस बेलूगा का इस्तिमाल किया हूँ क्योंकि योकरेन भी नैटो में शामिल होने की चाहत रखता है जो उस पर रूस के हमले की वज़ए है ऐसे में अब सवाल ये हैं कि क्या पुतिन योप्रेन पर हमले का दारा नैटो की देहलीस तक ले जाने वाले हैं और भर नैटो के बाद रूस ने बाल्टिक सागर में सेन्य अभ्यास शरू कर दिया है और रूस के सेन्य अभ्यास में 60 से जादा जंगी जहाज 35 सेन्य विमान और 11,000 रूसी सेनिक शामल है रूस ने ये अभ्यास जापान सागर के करीब किया है